और स्वागत है आपका can learning point में। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे आयु से संबंधित क्वेश्चन ट्रिक से। बहुत ही जल्दी बिना पेन के आप अपने माइंड में ये क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन समझने में थोड़ा टाइम लगेगा, इसके लिए वीडियो पूरा देखिए। एक बार सीख जाने के बाद ये आप क्वेश्चन पंद्रह सेकंड में कर पाएंगे। चलिए देखते हैं। क्वेश्चन है, यदि मोदी और योगी की वर्तमान आयु का अनुपात पाँच अनुपात चार है, तीन वर्ष बाद यह अनुपात ग्यारह अनुपात नौ हो जाता है, योगी की वर्तमान आयु क्या होगी, यहाँ पर ये बताना है। चलिए देखते कैसे करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, वर्तमान आयु का अनुपात कितना है, पाँच अनुपात चार। पूछा क्या जा रहा है, योगी जी की आयु। तो यहाँ पर योगी जी की आयु और मोदी की आयु दी है, तो मोदी जी की यहाँ है पाँच अनुपात में और योगी जी की है चार। तो हम लोग ऑप्शन से सॉल्व करेंगे, देखेंगे कि योगी जी की पूछ रहा है, अनुपात में दिया है, तो ये चार से भाग देंगे ऑप्शन में, जिस ऑप्शन में भाग चला जाएगा पूरा पूरा वो इसका आंसर हो सकता है। तो देखिए चार का भाग दीजिए सत्ताईस में, पूरा पूरा नहीं जाएगा। चौबीस में देखिए चार छः चौबीस, इसमें चला जाएगा। इसके बाद पैंतीस में देखिए चार का भाग नहीं जाएगा। इसके बाद इकतालीस में भी चार का भाग नहीं जाएगा। भाग का मतलब है पूरा पूरा कट जाना चाहिए। अब देखिए तो ये ऑप्शन एक ही पर मिल रहा है, इसलिए ये आंसर हो जाएगा। कुछ क्वेश्चन में ऐसा होगा कि आपको दो ऑप्शन में या दो से अधिक ऑप्शन में भाग चला जाएगा, तब क्या करेंगे, तब हम इस सेकंड वाले अनुपात से भी चेक करेंगे। देखिए कैसे। अब यहाँ पर क्या कह रहा है, तीन वर्ष बाद। कितने वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद। तो ये तीन इन सभी ऑप्शन में जोड़ के देखिए, सत्ताईस में तीन जोड़ा, सत्ताईस में तीन जोड़ा कितना हुआ, ये हो गया तीस। और चौबीस में चौबीस में ये तीन जोड़ो, ये कितना हो जाएगा सत्ताईस। और ये तीन जोड़ना है पैंतीस में, पैंतीस में तीन जोड़ा अड़तीस हो गया। और यहाँ पर हो जाएगा कितना, पैंतालीस, सॉरी चवालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा, चवालीस। अब देखिए योगी की आयु तीन वर्ष बाद कितनी हो जाती है, नौ के अनुपात में। तो इस नौ से यहाँ पर भाग देखिए, नौ से भाग दीजिए, नौ का तीस में नहीं जाएगा, सत्ताईस, नौ तीय सत्ताईस, इसमें चला जा रहा है। तो ऑप्शन फर्स्ट से ऑप्शन सेकंड दोनों से कौन सा ऑप्शन बन रहा है? बी, क्योंकि दोनों में भाग चला जा रहा है। तो समझिए, अब आपको अगर सीख चुके हैं तो जल्दी से करना होता कैसे करते, क्या करना होता, अनुपात में दिया है पाँच अनुपात चार, चार का भाग देखिए दीजिए चौबीस में, तो चार छः चौबीस चला जाएगा। इसी के बाद इसी में अगर तीन जोड़ दें तो होगा सत्ताईस, और नौ से भाग देकर देखिए नौ से चला जाएगा, तो ऑप्शन ये बी सही हो जाएगा। इतने जल्दी आप कर सकते हैं। चलिए कुछ और important question देखते हैं। देखिएगा, P और Q की वर्तमान आयु का अनुपात पाँच अनुपात छः है। कितना है? पाँच अनुपात छः है। सात वर्ष बाद यह अनुपात छः अनुपात सात हो जाता है, तो P की वर्तमान आयु क्या होगी? अब दिया है P और Q, तो यहाँ पर P और Q लिख लीजिए। पहले कितना है? पाँच और छः के अनुपात में, तो किसकी पूछ रहा है? P की वर्तमान आयु पूछ रहा है, तो P का यहाँ अनुपात कितना है? पाँच, तो पाँच से भाग दीजिए, चालीस में दीजिए, पाँच अट्ठे चालीस चला जाएगा, बयालीस में पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा, और पैंतीस में पाँच सत्ते पैंतीस चला जाएगा, तेईस में नहीं जाएगा। अब कितने ऑप्शन बचे आपके पास? एक और दो। इन दोनों ऑप्शन में क्या करेंगे? सात जोड़ देंगे। कितना जोड़ देंगे? सात। क्यों जोड़ेंगे? क्योंकि सात वर्ष बाद पूछा है, सात वर्ष बाद अनुपात दिया है छः अनुपात सात, तो सात जोड़ा, चालीस में सात जोड़िएगा, चालीस और सात सैतालीस, और यहाँ पर पैंतीस, पैंतीस में सात जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? सात पाँच बारह एक दो और बयालीस, बयालीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? अब कितना अनुपात होता है सात वर्ष बाद? तो अब हो जा रहा है यहाँ पे छः अनुपात सात, तो अब कितना हो गया? छः। अब छः का भाग देंगे, तो छः का भाग करिएगा सैंतालीस में, क्या जाएगा? नहीं जाएगा, तो ये ऑप्शन भी कैंसिल हो गया। अब छः का भाग करिए बयालीस में, चला जाएगा, छः सत्ते बयालीस, तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। पैंतीस वर्ष आयु होगी। कितनी होगी? पैंतीस वर्ष। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये रहा आपके सामने क्वेश्चन। क्वेश्चन है छह वर्ष पहले ए तथा बी की आयु का अनुपात छह अनुपात पाँच था, चार वर्ष बाद यह अनुपात ग्यारह अनुपात दस हो जाता है, तब बी की वर्तमान आयु क्या होगी? ध्यान से समझिएगा। अब क्या कह रहा है? छह वर्ष पहले, अब वर्तमान आयु तो बोल नहीं रहा है, क्या बोल रहा है? छह वर्ष पहले ए और बी, ए और बी, ए और बी की कितनी है? छह अनुपात पाँच।
तो यहाँ पर ए की छः हो जाएगी और बी की पाँच। कितने वर्ष पहले? छः वर्ष पहले। तो हम लोग छः इसमें से कम करेंगे, चौदह में से छः करा कम आठ, और सोलह में से छः कम करेंगे तो दस बचेगा।
गणित सीखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel Ken learning point.
इसके बाद उन्नीस से छः कम करेंगे तो तेरह बचेगा, और यहाँ पे तो कोई ऑप्शन नहीं है। अब देखिए लास्ट में क्या पूछ रहा है, बी की वर्तमान आयु। क्या पूछ रहा है? बी की वर्तमान आयु पूछ रहा है। तो बी के लिए यहाँ कितना मान है? पाँच। पाँच से भाग देंगे, कितने से? पाँच से। तो पाँच से आठ में नहीं जाएगा, पाँच से दस में, पाँच दूनी दस चला जाएगा, तेरह में पाँच से पूरा पूरा भाग नहीं जाएगा। तो ऑप्शन हमको कौन मिल रहा है? बी। लेकिन हम लोग सेकंड ऑप्शन से भी चेक करेंगे। सेकंड में क्या है? ग्यारह अनुपात दस, ग्यारह अनुपात दस हो जाता है। अब देखिए, लेकिन कब? चार वर्ष बाद, चार वर्ष। तो सोलह में चार जब हम लोग जोड़ेंगे कितना हो जाएगा? बीस, बीस हो जाएगा। तो चार वर्ष बाद अनुपात क्या हो गया? बी का हो जाएगा दस। बी का कितना होगा? दस। दस से इस बीस में भाग दीजिए, दस दूनी बीस, हाँ चला जाएगा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। कौन सा? Option B. अब वीडियो के लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। क्वेश्चन है ये थ्री गुणा माइनस तीन गुणा तीन की घात दो गुणा माइनस तीन की घात दो। इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो जो आंसर आएगा वो प्लस में आएगा या माइनस में, ये आपको बताना है। प्लस में आएगा तो ऑप्शन ए लिखिए, माइनस में आएगा तो ऑप्शन बी लिखिए। बताइएगा कमेंट में क्या आंसर होगा। और ये क्वेश्चन समझ में आ गए हैं तो बताइए, कोई परेशानी है तो कमेंट में लिखिएगा। एक बार इस वीडियो को फिर से देख लें तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद।
गणित सीखने के लिए सब्सक्राइब करें YouTube channel Ken learning point.